हेलो दोस्तो आप सभी का मेरी यूटूब चैनल घरेलू नुसके पर आपका स्वागत है आज मैं आपको इस वीडियो में मसा दूर करने के घरेलू उपायों के बारे में बताने जा रहा हूं दोस्तो ताउचा पर पेपी लोमा वारस के कारण छोटे खुरदरे कठोर पिंड बन जाते हैं जिसे मसा कहते हैं मसे काले और भूरे रंके होते हैं मसे आठ से बारा परकार के होते हैं कई बार बढ़ती उमर के साथ कई जंगे सरीर पर कई तरह के मसे निकलाते हैं ये मसे कई बार ऐसी जंगे हो जाते हैं जिन से परेसानिया आती हैं जैसे गले पर मसे नि इनन चाहे मसो को आराम से हटाया जा सकता है बस कुछ इस तरह से रोज कीजिए उच्छू मंतर हो जाएंगे आपके मसे तो आईए जानते हैं मसा दूर करने के घरेलू उपाईयों के बारे में नमबर एक रूई में नीमबू खरस निचोड़ें और इसे मसे पर लगा दें कुछ देर बाद इसे पानी से साप करें लगातार दो तीन सफथा तक ऐसा करने पर आप महसूस करेंगे की मसा गल चुका है नमबर दो लोस या धागे से मसे को बांद कर दो से तीन हपते तक छोड़ दें मसे में रक परवाव रुक जाएगा और वह खुद ही निकल जाएगा नमबर तीन कटे सेब लेकर उनका जूस निकाल लीजिए और उसको दिन में कम से कम तीन बार मसे की जहएपर लगाएं इस जूस को नियमित रूप से लगाने पर आप पाएंगे की मसे धीरे धीरे जड़ रहे हैं और तीसरे सप्था तक लगबक समाप्त हो जाएंगे नमबर चार मसे को समाप्त करने के लिए एक अगर बत्ती जला लें और अगर बत्ती के जलेवे गुल को मसे का सपर्स कर तूरंत हटा लें ऐसा आठ से दस बार करें ऐसा करने से मसा सूख कर जड़ जाएगा अगर ज़्यादा मसे हो तो बारी बारी से सबी मसो को इसी तरीक से जलाकर जड़ा दें ध्यान रहे अगर बत्ती का इस पर्स सिर्फ मसे परी होना चाहिए नमबर पांच आलू का परियोग करने से भी मसे समाप्त होते हैं आलू को छील कर काट लीजिए उसके कटेवे हिस्सों को मसो पर रगडिए ऐसा करने से कुछ दिनों में मसे समाप्त ह हो जाएंगे नमबर छे मसो को समाप्त करने के लिए प्याज भी फाइदेंद है एक प्याज को लेकर उसके रस को दिन में एक बार नियमित रूप से लगाने से मसे समाप्त होते हैं नमबर साथ बेंकिंग सोडा और अड़ी के तेल को रात में मसो पर लगा कर सो जाएं ऐस करने से मसे दीरे-दीरे समाप्त हो जाएंगे नमबर आठ रात को सोने से पहले और सुबह उठने के बाद मसों पर सहध लगाएं इससे मसे खतम हो जाते हैं नमबर नो मसे वाले सो को पाइने पल के जूस में रखिए इससे मसे नश्ट करने वाले इंजाइम होते हैं फूल गोबी करस मिलाने से मसे समाप्त हो जाते हैं लसुन की कली को छील लीजिए उसके बाद उसे काट कर मसो पर रगड़िए कुछ दिन बाद मसे सूख कर जड़ जाएंगे दोस्तों यह था आज का हमा वीडियो कर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो से लाइक करें और जादा से जादा से एर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नब